आज Syro Malankara Catholic Church के लिए बहुत ही खुशी का दिन है। ईश्वर के सेवक Mar Ivanios को आज Pope Francis ने आदरणीय घोषित किया है, Venerable. सबसे पहले हमें इस बात को समझने की ज़रूरत है कि Catholic Church में संत घोषित करने की एक प्रक्रिया होती है और उसके चार चरण होते हैं। सबसे पहला चरण होता है ईश्वर का सेवक घोषित करना। एक कैथलिक विश्वासी या पुरोहित या बिशप या पोप या कार्डिनल कोई भी, उनकी मृत्यु के पश्चात पाँच वर्ष के बाद स्थानीय बिशप प्रोसेस ऑफ कैननाइजेशन उसे शुरू कर सकते हैं। प्रोसेस को, प्रक्रिया को शुरू किया। इस प्रक्रिया के तहत एक कार्यालय की स्थापना की गई और एक पोस्टुलेटर को नियुक्त किया गया जो इस मुद्दे को आगे बढ़ाने के प्रभारी होते हैं। Mar Ivanios के जीवन के बारे में जानकारी एकत्र करना, उनके द्वारा लिखे गए सभी लेख और उनके बारे में लिखे गए लेख, दस्तावेज, उन सबको एकत्र करते हुए, उन्हें पढ़ते हुए किस प्रकार Mar Ivanios उन्होंने एक आदर्श जीवन, एक धन्य जीवन बिताया है, किस प्रकार उन्होंने अपने वीरतापूर्ण जीवन से, अपने पुण्यों से, गुणों से ईश्वर के नाम की महिमा की है और एक पवित्र जीवन की मिसाल दी है, उसके बारे में पढ़ाई की जाती है। फिर इन सभी लेखों को, दस्तावेज़ों को इंग्लिश भाषा में उसका अनुवाद किया जाता है, ट्रांसलेट किया जाता है और उसके बाद सबसे अंत में वेटिकन में उसे समर्पित करने के बाद इन सब लेखों को इटालियन भाषा में ट्रांसलेट करते हुए वेटिकन में समर्पित किया जाता है। वेटिकन में भी संत घोषित करने का एक कार्यालय है जो इस व्यक्ति के जीवन को अच्छी तरह से पढ़कर, समझकर इस बात की पुष्टि करने की कोशिश करता है कि यह व्यक्ति वास्तव में एक संत थे या नहीं, क्या उन्होंने सही बातें ही सिखाई हैं, क्या उनकी शिक्षा सत्य विश्वास के आधार पर थी, क्या उन्होंने कोई गलत सीख तो नहीं दी थी। इन सब बातों पर पठन किया जाता है। और उसके बाद का दूसरा चरण होता है आदरणीय घोषित करना या Venerable घोषित करना। वेटिकन के द्वारा नियुक्त कार्यालय हमारे द्वारा समर्पित दस्तावेजों को पढ़ने के बाद इस बात की समीक्षा करते हैं कि क्या इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाए या नहीं। यदि इस समीक्षा के बाद, पढ़ाई के बाद मंजूरी मिल जाती है, तब इस मंडली के अध्यक्ष कार्डिनल वो पोप के पास एक रिपोर्ट पेश करते हैं और जिसके आधार पर पोप इस व्यक्ति को आदरणीय या Venerable घोषित करते हैं। तो आज गीवर्गीस Mar Ivanios जो ईश्वर के सेवक थे, उन्हें आज Pope Francis ने आदरणीय घोषित किया है। दूसरा चरण पूर्ण हो चुका है। अब दो चरण और बाकी हैं। तीसरा चरण है इस व्यक्ति को धन्य घोषित करना या Blessed. धन्य घोषित करने के लिए मार ईवानियोस पिताश्री की मध्यस्थता में एक चमत्कार को प्रमाणित होना ज़रूरी होता है। यदि कोई भी व्यक्ति मार ईवानियोस पिताश्री से विनती करे और उन्हें इस तरह की चंगाई मिले, रोग से मुक्ति मिले, जो कि इलाज से संभव नहीं था, जो विज्ञान के द्वारा संभव ना हो सके, ऐसे चमत्कार का भी पठन किया जाता है वेटिकन के कार्यालय द्वारा। तब इस बात को पढ़ा जाता है कि यह व्यक्ति कितने वर्षों से बीमार था, क्या था रोग, डॉक्टर्स की रिपोर्टें पढ़ी जाती है, क्या किसी भी तरह से इसका इलाज संभव नहीं था। इन सब बातों को अच्छी तरह से पढ़ने के बाद जब इस बात की पुष्टि हो जाती है कि यह वास्तव में चमत्कार है, Mar Ivanios पिता की विनती को ईश्वर ने सुनकर इस व्यक्ति को चंगा किया है। यह विज्ञान के द्वारा, किसी भी डॉक्टर्स के द्वारा, मेडिसिन्स के द्वारा, ट्रीटमेंट के द्वारा इसका इलाज असंभव था। ये वास्तव में चमत्कार ही है। यदि इस बात की पुष्टि हो जाती है तब उस व्यक्ति को धन्य घोषित किया जाता है। यह तीसरा चरण। आए हम प्रत्येक रूप से प्रार्थना करें, जहाँ पर विज्ञान, जहाँ पर सारे इलाज अपने घुटने टेक देते हैं, ऐसे रोग या बीमारी हमारे किसी भी सदस्य को है तो उसके लिए हम Mar Ivanios पिता की मध्यस्थता से ईश्वर से प्रार्थना करें। और यदि रोग मुक्ति मिलती है, जो वास्तव में चमत्कार है, तो उस बात को अपने पैरिश प्रीस्ट के द्वारा, फादर के द्वारा बिशप जी के पास पहुंचाना है और पिताश्री बिशप उस बात को पढ़ने और समझने के बाद सिनड में उसे प्रस्तुत करेंगे और सिनड द्वारा उसे फिर वेटिकन के कार्यालय में प्रस्तुत किया जाएगा। और यदि ईश्वर की मंजूरी हो और यदि इस बात की पुष्टि हो जाए कि यह वास्तव में चमत्कार है, तब Mar Ivanios पिताश्री को भी सही समय आने पर धन्य घोषित किया जाएगा। और अंतिम चरण होता है संत घोषित करना, चौथा चरण। उसके लिए फिर से एक और स्वीकृत चमत्कार की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार एक और चमत्कार, यदि उसकी भी पुष्टि हो जाए तो इस व्यक्ति को संत घोषित किया जाता है। कभी-कभी सालों लग जाते हैं, कभी-कभी तो सदियां लग जाती हैं। यदि ईश्वर की कृपा हो तो यह शीघ्रता से भी संभव हो सकता है। आए हम सब इस खुशी के अवसर पर प्रभु को धन्यवाद दें और विश्वास के साथ हम यह प्रार्थना करें कि प्रभु अपनी कृपा से Mar Ivanios को संत गणों में स्वीकार करें और Syro Malankara Catholic Church में एक हमारे अपने संत हमें प्राप्त हों और जिनकी मध्यस्थता से हम सबको प्रभु की कृपा और अनुग्रह प्राप्त हो। ईश्वर आप सबको अनुग्रहित करें।